DNP India के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। राम जन्मभूमि अयोध्या में भूमि पूजन की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। पूरे शहर को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। वहीं अयोध्या में सभी मुख्य स्थानों को सजाया और संवारा जा रहा है। जगह जगह वॉल पेंटिंग के जरिए धार्मिक नगरी को सुंदर बनाने का काम चल रहा है। शहर की सड़कों को चौड़ा किया जा रहा है और सरयू नदी के घाटों को साफ करने और सौंदर्यीकरण का काम भी तेजी से चल रहा है। अयोध्या में राम मंदिर के भूमि पूजन के साथ पूरे शहर के कायाकल्प की तैयारी चल रही है। अनुमान के मुताबिक मंदिर बनने के दौरान और इसके पूरे होने के बाद यहां पर्यटकों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। राम की नगरी अयोध्या में राम को स्थायी मंदिर मिलने के साथ ही लोगों के स्थायी कारोबार बढ़ने की उम्मीद भी बढ़ गई है। अयोध्या को अधिक सुंदर और आधुनिक बनाने के लिए 360 करोड़ रुपए की परियोजनाएं पहले शुरू की जा चुकी हैं। आधुनिकीकरण के 140 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स पर अभी काम होना बाकी है। इसके लिए नमामि गंगे परियोजना का भी इस्तेमाल हो रहा है। इसके तहत सरयू में गिरने वाले तमाम छोटे नालों के गंदे पानी की सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट में ट्रीट कर वापस सरयू में भेजा जा रहा है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी खुद 5 अगस्त को अयोध्या आकर भूमि पूजन में हिस्सा लेंगे। इसके लिए दोपहर में 12:15 का मुहूर्त निकाला गया है। महामारी है तो ऐसे में गिनती के लोग ही इसमें शामिल होंगे। पीएम मोदी, सीएम योगी के साथ ही संघ प्रमुख मोहन भागवत, कई राज्यों के मुख्यमंत्री, राम मंदिर आंदोलन के बड़े चेहरे जैसे लालकृष्ण आडवाणी, साध्वी रितंभरा, उमा भारती, मुरली मनोहर जोशी, विनय कटियार, संघ विश्व हिंदू परिषद के नेता और कई बड़े हस्तियां भूमि पूजन के दौरान मौजूद रहेंगी। बताया जाता है कि मेहमानों की संख्या 200 से ज्यादा नहीं होंगी। ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया कि हालात सामान्य होने के बाद मंदिर 3 से 3.5 साल में बनकर तैयार हो जाएगा। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की बैठक में मंदिर के नक्शे में बदलाव पर फैसला हुआ था। ट्रस्ट ने निर्णय लिया कि मंदिर में 3 की जगह 5 गुंबद होंगे। मंदिर की ऊंचाई भी प्रस्तावित नक्शे से ज्यादा होगी। मंदिर के नए डिजाइन में विश्व हिंदू परिषद के बनाए डिजाइन को आधार बनाया जाएगा। पहले मंदिर को 128 फीट ऊंचा बनाया जाना था और अब इसे 161 फीट कर दिया गया है। राम मंदिर के नए मॉडल के तहत इसमें कुल 17 हिस्से होंगे। इन्हें शिखर, गर्भगृह, कलश गोपुरम, रथ मंडप और अर्थ मंडप, परिक्रमा तोरण, प्रदक्षिणा अधिष्ठान जैसे वर्गों में बांटा गया है। भूमि पूजन कार्यक्रम के लिए देश के सभी तीर्थ स्थलों की मिट्टी और पानी का उपयोग होगा। इसके लिए काम भी शुरू हो चुका है। जगह जगह से मिट्टी पानी लाया जा रहा है। भूमि पूजन के कार्यक्रम को बाकी लोग भी देख सकें, इसके लिए जगह जगह टीवी स्क्रीन लगाई जाएंगी। भूमि पूजन का दूरदर्शन पर लाइव प्रसारण भी किया जाएगा। ट्रस्ट के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास ने बताया कि भूमि पूजन के लिए 40 किलो चांदी से बनी एक ईंट रखी जाएगी।